hind bharat, आपकी अपनी आवाज।
नमस्कार, hind bharat news में आपका बहुत स्वागत और मैं हूं आपके साथ योगेश शर्मा। क्या जब सांसद, विधायक या कोई सरपंच या ग्राम प्रधान हो, जब चुनाव में पैसा लगाता है, क्या उसे वो हक हो जाता है जीतने के बाद कि वो उस पैसे की वसूली जनता के पैसों से करे, जनता की जेब से करे, उसके लिए वो भ्रष्टाचार करे तो वो माफ कर दिया जाएगा? दरअसल मध्य प्रदेश की Rewa लोकसभा से भारतीय जनता पार्टी के सांसद Janardan Mishra अपने बयान को लेकर विवादों में घिर गए हैं। Janardan Mishra ने एक जनसभा में सरपंचों के भ्रष्टाचार की वकालत करते हुए कहा है कि मुझसे सरपंचों की भ्रष्टाचार की शिकायत मत करो। उन्होंने कहा कि अगर कोई सरपंच 15 लाख रुपए तक का भ्रष्टाचार करता है तो मुझसे मत कहिए, उसने पैसे लगाकर चुनाव जीता है और अगले चुनाव के लिए भी उसको पैसे चाहिए। अगर कोई सरपंच 15 लाख से ज्यादा का भ्रष्टाचार करता है तो माना जा सकता है कि उसने गड़बड़ की है। बीजेपी सांसद Janardan Mishra ने कहा कि जब लोग हमारे सामने आते हैं तो सरपंच लोग भ्रष्टाचार कर रहे हैं, तो मैं बोलता हूं कि 15 लाख तक का भ्रष्टाचार अगर किया है तो भाई हमसे मत कहो। 15 लाख के आगे अगर वो कर रहा है तो भ्रष्टाचार मान सकते हैं। क्या है वाकई ऐसा है? सांसद जी का कहना है कि 7 लाख पिछले चुनाव के और 7 लाख आने वाले चुनाव में जो लगाएगा, कुल मिलाकर 15 लाख रुपए हो गए, जिसकी वजह से 15 लाख तक की गड़बड़ी का मामला भ्रष्टाचार नहीं होगा। सांसद जी ने कहा कि उसी क्रम में आप सीढ़ी चढ़ते जाइए। गौरतलब है कि बीजेपी सांसद Janardan Mishra का विवादों से पुराना नाता है। इससे पहले उन्होंने एक बयान में कहा था कि जब तक पीएम मोदी की दाढ़ी है तब तक गरीबों को पीएम आवास मिलते रहेंगे। जब भी वो अपनी दाढ़ी हिलाते हैं तो 50 लाख आवास उसमें से गिर जाते हैं। पीएम मोदी जितनी बार अपनी दाढ़ी हिलाएंगे उतनी बार आवास गिरेंगे। ये भाजपा सांसद के बोल हैं। जब आप पीएम मोदी की दाढ़ी को देखना बंद कर दोगे तो आवास मिलना बंद हो जाएंगे, ऐसा सांसद कह रही हैं। पीएम मोदी की दाढ़ी पर विवादित बयान देने के लिए Rewa सांसद Janardan Mishra की काफी फजीहत हुई थी। कांग्रेस के महासचिव के के मिश्रा ने कहा था कि Rewa सांसद ने पीएम मोदी का मजाक उड़ाया है, जिसके बाद भ्रष्टाचार पर अजीबोगरीब बयान देकर Janardan Mishra एक बार फिर फंस चुके हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। जुड़े रहे hind bharat news के साथ।
देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें hind bharat। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।